नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का civil academy के इस यूट्यूब चैनल पर। आज है दिनांक 17 सितंबर 2022। देखेंगे आज के Mukhya Samachar. At SCO meet Modi and Sharif spar over transit trade access. SCO की मीटिंग में हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री ने कई सारे मुद्दे को उठाया है। गौरतलब है कि कई देशों के राष्ट्राध्यक्ष के मौजूदगी में कई ऐसे मुद्दों पर चर्चा हुई है जो कि पूरे विश्व के लिए काफ़ी जरूरी है। जो कंट्रीज एससीओ के मेंबर्स हैं उनके बीच कनेक्टिविटी को बढ़ाना है। इसके लिए इन कंट्रीज को ट्रांजिट राइट्स दिए जाने चाहिए, मतलब कि आप देखो तो गुड्स और पीपल्स के ईजी इनफ्लो और आउटफ्लो को इनकरेज किया जाए। क्योंकि एससीओ में पाकिस्तान भी एक मेंबर है, तो कयास ये लग रहे थे कि मे बी प्रधानमंत्री पाकिस्तान के साथ भी बायलैटरल टॉक्स करेंगे, बट ऐसा कुछ हुआ नहीं। अपने स्पीच में कई सारे टॉपिक्स को डाला था उन्होंने, जैसे cooperation between countries in Eurasian region और दूसरा सप्लाई चेन के ट्रांजिट इशू को लेकर काफ़ी चर्चा हुई। फिर आप देखो तो एनर्जी क्राइसिस और इवन फूड क्राइसिस पर बात हुई, जो कि आपका कोविड के कारण, जो पेंडेमिक के कारण जो ये इशू क्रिएट हुए थे, इन पर कई सारे पॉइंट्स मेंशन किए गए। प्लस इंडिया में होने वाले मैन्युफैक्चरिंग पर भी फोकस किया गया। तो ये आपका मीटिंग जो एससीओ की हुई है वो आपका उज्बेकिस्तान के samarkand में हुई है। बाकी इस पर डिटेल डिस्कशन हमने पिछले क्लासेस में किया ही है, एससीओ क्या है और उसके क्या-क्या उसमें डिटेल्स हैं, उसके लिए आप पीछे वाले क्लासेस को रिफर कर सकते हैं। हम आते हैं नेक्स्ट न्यूज़ पर। दूसरा जो आपका न्यूज़ है, आप आगे बढ़ते हैं। SC asks centre reply on issue of marital rape. Marital rape को इंडिया में काफ़ी डिबेटेबल टॉपिक माना जाता है, but according to me there is should be not any debate on it. Forcefully जो भी फिजिकल रिलेशनशिप को, अ, मतलब कराया जाता है वो at any cost termed as rape. But यहाँ पर एम्बिग्यूटी इस बात पर है कि मैरिज जो एक फिजिकल रिलेशन बनते हैं मैरिज के बाद, तो अगर वो फोर्सफुली हैं तो क्या वो रेप के कैटेगरी में आते हैं या नहीं। इंडिया में कुछ टॉपिक्स कभी काफ़ी, अ, टैबू हैं, मतलब जिस पर हम बात करने से लोग काफ़ी कतराते हैं। ये भी उन्हीं में से एक टॉपिक है। एक्चुअली दो केसेस पर यहाँ पर मेन एम्बिग्यूटी है। पहला कि मान लीजिए शादी दोनों के मर्जी से हुआ हो, जो आपका मेल और फीमेल है दोनों के मर्जी से शादी हुआ हो, और after some time due to some issues girl is not comfortable to having physical relationship with her husband, लेकिन फिर भी फोर्सफुली हो तो क्या वो मैरिटल रेप में आता है, क्या वो क्रिमिनलाइज हो सकता है। वैसे ही एक और कंडीशन है कि शादी ही जबरन हुई हो तो क्या ये विवाद है कि अगर जो उसके बाद जो आपके, अ, मैरिटल संबंध बनेंगे तो क्या वो रेप के कैटेगरी में आएगा। कारण विवाद का ये है कि क्या इनको क्रिमिनलाइज करना सही रहेगा, क्योंकि एक तर्क ये भी दिया जाता है कि अगर क्रिमिनलाइज कर दिया गया तो क्या इसका मिसयूज नहीं होगा। मैक्सिमम केसेस में आप अगर देखो तो डाउरी जो एक्ट हमारे पास बना है तो उसमें अब, अब क्या हो रहे हैं कि अधिकतर केसेस उसमें, अ, उसमें अब फॉल्स केसेस हो रहे हैं, मिसयूज हो रहा है उसका, तो जो प्रॉपर जो ओरिजिनल केसेस होंगे उनकी संख्या घट जाएँगी। तो आप देखो आईपीसी के सेक्शन 375 के अंदर मैरिटल रेप को एक्सेप्शंस के रूप में डाला गया है। इसी को लेके सुप्रीम कोर्ट ने केंद्र सरकार से उनकी राय मांगी है। इवन रिसेंटली जो, अ, हाई कोर्ट का जजमेंट आया था उसमें भी जो दो जज थे उनके भी अपने डिफरेंट, अ, जजमेंट्स थे उसमें। एक उन्होंने सपोर्ट कर रहा था कि क्या क्रिमिनलाइजेशन होना चाहिए, दूसरे का ये कंसर्न था कि क्या इसका मिसयूज नहीं हो पाएगा। तो देखेंगे आगे आने वाले दिनों में इस पर काफ़ी सारे आर्टिकल्स आएंगे, तो हम इस पर और डिटेल में चर्चा करेंगे। नेक्स्ट न्यूज़ है आपका, today's era is not of war, Modi tells Putin. SCO के समिट के बाद इंडिया और रशिया की बायलैटरल टॉक हुई, उसमें मोदी जी ने काफ़ी कंसर्न उठाए। ये समय वार का नहीं है, जल्दी ही यूक्रेन इशू को सॉर्ट आउट करना चाहिए। इंडिया ने पहली बार रशिया यूक्रेन वार को लेकर पब्लिक में अपना डिस्कम्फर्ट जाहिर किया है। रशिया ने जवाब में कहा है कि हम आपके कंसर्न को समझते हैं, बट जो अपोजिशन पार्टी है वो किसी भी फर्दर टॉक्स के लिए तैयार नहीं। हमारा भी प्रयास है कि जल्द से जल्द सॉर्ट आउट हो सके। देखिए, रशिया यूक्रेन वार से पूरे विश्व में इन्फ्लेशन बढ़ा है। अगर आप देखो तो जितने भी इंपोर्ट डिपेंडेंट कंट्रीज है जैसे इंडिया, इन पर काफ़ी इफेक्ट पड़ा है। इवन जो आपका वेस्टर्न कंट्रीज हैं वहाँ पर भी एनर्जी सोर्सेज के किल्लत के कारण इन्फ्लेशन पीक पर है और वहाँ के जो जो सेंट्रल बैंक्स हैं उन्होंने अपने इंटरेस्ट रेट्स को बढ़ाकर इन्फ्लेशन कम करने का प्रयास कर रहे हैं। बट एक्चुअली होगा क्या, इंटरेस्ट रेट बढ़ाएंगे, अब उसके कारण लोगों को लोगों को लोन कम मिलेगा तो ग्रोथ रेट रुक जाएगा और इस कारण से फिर बाद में रिसेशन ही आएगा। तो ओवरऑल ये हम सभी के लिए समस्या ही है। इंडिया की बात करें तो इंडिया नेचुरल गैस, ऑयल का, फर्टिलाइजर का इंपोर्ट करता है। इवन जो फूड आइटम्स हैं जैसे एडिबल ऑयल, इनका बहुत भारी मात्रा में इंपोर्ट करते हैं। अगर आप देखो तो पहले हम जो चीज़ हमें सौ रुपये में मिल जाती थी, अब वही सामान हमें एक सौ बीस रुपये में मिल रही है। तो इन्फ्लेशन काफ़ी बढ़ रहा है। तो अल्टीमेटली आप अगर देखो तो फोरेक्स पर भी इफेक्ट होगा, क्योंकि हमारा इंपोर्ट हमारे एक्सपोर्ट से ज़्यादा हो रहा है। तो ये सारे कंसर्न पर बात हुई कि आप जल्दी ही, क्योंकि रशिया और यूक्रेन का वार बहुत मतलब काफ़ी इफेक्ट डाल रहा है पूरे वर्ल्ड वाइड पॉलिटिक्स पर, इवन इकोनॉमिक्स पर। तो जाहिर सी बात है इस चीज़ पर जितना जल्दी सॉर्ट आउट हो जाएगा सभी के लिए उतना ही अच्छा है। आगे देखते हैं, IAF to fly A N thirty two on blended biodiesel for two hundred hours. Aviation sector में यूज होने वाला जो फ्यूल है वो काफ़ी ज़्यादा आपका ग्रीन हाउस गैसेस को एमिट करता है। तो फिलहाल अगर हम देखें तो टेन परसेंट ब्लेंडिंग पर ब्लेंडिंग पर हम काम कर रहे हैं बायोफ्यूल के साथ और रिजल्ट काफ़ी सेटिस्फैक्ट्री है। देखिए, ग्लोबल वार्मिंग में जो आपका इस सेक्टर का मैक्सिमम शेयर होल्ड करता है, तो इसमें अगर रिडक्शन होगा तो काफ़ी वर्दी होगा। 2021-22 का अगर हम डेटा देखें तो इंडियन एयरफोर्स के द्वारा 6.2 लाख किलोलीटर फ्यूल्स कंज्यूम किया गया, जो कि 15 लाख टन CO2 release कर रहे थे। इस कॉन्टेक्स्ट में अगर आप देखो तो कार्बन फुटप्रिंट को कम करने पर फोकस किया जा रहा है। और देखिए, मैंने यहाँ पर एक वर्ड यूज किया कार्बन फुटप्रिंट। एक्चुअली ये क्या है कि जो total amount of green house gases जो हमारे एक्शन से जनरेट होता है उसे ही हम कार्बन फुटप्रिंट कहते हैं। अगर हम देखें तो ग्लोबली एवरेज प्रति व्यक्ति अगर हम देखें तो चार टन हैं। वहीं अकेला यूएस, यूएस का अपना एवरेज जो है हाईएस्ट है, सिक्सटीन टन है। और विडंबना यह है कि यही लोग पूरे विश्व को दुनिया भर का ज्ञान देते हैं। जैसा कि आप सभी जान ही रहे होंगे कि ग्लोबल वार्मिंग के कारण हमारी पृथ्वी का टेम्परेचर बढ़ता जा रहा है और अगर हमें ऐसा ही हम इसी रेट से आगे बढ़ते रहे तो डेफिनेटली जो एवरेज टेम्परेचर है हमारा इस डिकेड्स में फोर डिग्री तक बढ़ सकता है।
अब टेम्परेचर राइज को बचाने के लिए हमें ये फुटप्रिंट को कम करना होगा। क्या टारगेट है कि 2050 तक इसे घटाकर एवरेज प्रति व्यक्ति हम 2 टन तक ले आए। अब देखिए एक दिन में तो होगा नहीं, इसके लिए अप्रोप्रिएट मेजर्स लेने होंगे। खास करके आपके डेली हैबिट्स में अगर आप थोड़ा बदलाव करते हैं तो भी ये काफ़ी हद तक इस सिनारियो को कंट्रोल करने में मदद कर सकता है। आशा है ये सारी इन्फो आपको क्लियर होंगी। मिलेंगे कल फिर नए समाचारों के साथ। आज हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री जी का जन्मदिन भी है। आप सभी को राष्ट्रीय बेरोजगार दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है फटाक से सब्सक्राइब वाले आइकन पर क्लिक कर लें। लाइक आपने कर ही दिया होगा। मिलेंगे फिर कल, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।